Hello parents, welcome my channel Parents Help. My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। Dear Parents, आप भी अपने बच्चे का दिमाग कंप्यूटर की तरह तेज़ बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, जिसमें कि मैं आपको बताऊंगी कि कौन-कौन सी चीज़ें आप अपने बच्चे को खिलाएं और कौन-कौन सी एक्टिविटी कराएं जिससे कि आपके बच्चे का जो मेंटली जो डेवलपमेंट है वो अच्छे से हो। देखिए, हर कोई पेरेंट्स यही चाहता है कि उसके बच्चे का दिमाग तेज़ हो, कंप्यूटर की रफ्तार से उसका बच्चे का दिमाग तेज़ दौड़े। तो उसके लिए हमें बचपन से ही अपने बच्चों के खान पान में वो सारी चीज़ें, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ड्राई फ्रूट्स, ये सारी चीज़ें शामिल करनी है जिससे कि बच्चे का दिमाग तेज़ रहे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बच्चे का 80% जो Brain Development है वो दो साल की अवस्था में ही हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में इसी एज में बच्चे के चाइल्डहुड से ही हमें अपने बच्चे को खाने पीने के लिए वो सारी चीज़ें देनी है, वो सारी चीज़ें खिलानी पिलानी है जिससे कि आपके बच्चे का दिमाग, जब बच्चा पाँच छः तक, फाइव या फाइव सिक्स ईयर तक हो तो बच्चे का दिमाग काफ़ी अच्छे से प्रोसेस करे। तो सबसे पहले उन फूड्स में मैं आपको बताऊंगी कि आप क्या दे सकती हैं। देखिए, बादाम और अखरोट दोनों ही काफ़ी अच्छे रहते हैं, इनमें काफ़ी पोषक तत्व पाए जाते हैं। न्यूट्रिशन वैल्यू देखें तो दोनों ही काफ़ी दिमाग के लिए अच्छे माने जाते हैं। तो आप बादाम और अखरोट रात में भिगोकर भी दे सकते हैं, उनकी स्किन निकाल कर आप अपने बच्चे को बादाम दे सकते हैं। इनमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है जो कि बच्चे के मस्तिष्क के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहता है। तो आप बादाम और अखरोट अपने बच्चे को दे सकती हैं, दोनों ही मस्तिष्क के लिए बहुत ही अच्छे रहते हैं। बादाम को आप अगर अपने बच्चे को घिस कर देते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। बादाम का आप लड्डू, अखरोट और बादाम का आप लड्डू बना के दे सकते हैं, सिंपली आप खाने के लिए दे सकती हैं, घिस कर दे सकती हैं, स्मूदी में डालकर दे सकती हैं। किसी भी फॉर्म में आप अपने बच्चे को बादाम और अखरोट ज़रूर खिलाएं। कम से कम छोटा बच्चा आपका वन ईयर का बच्चा है तो दो बादाम और दो अखरोट आप अपने बच्चे को दे सकती हैं। बच्चे के दिमाग के लिए ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहता है। दूसरा हम बात करेंगे घी। घी बहुत ही ज़्यादा बच्चे के लिए अच्छा रहता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बच्चे का जो मस्तिष्क है वो बनाने के लिए, उसको तेज़ करने के लिए बच्चे के मस्तिष्क को फैट्स बहुत ज़्यादा एसेंशियल होती हैं, ठीक है। तो अगर फैट्स की बात करें तो उसमें घी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। घी आप अपने बच्चे को ज़रूर खिलाएं। घी में डी एच ए पाया जाता है, घी में antioxidant, anti fungal, antibacterial goods पाए जाते हैं, ये सारी प्रॉपर्टीज़ इसमें पाई जाती हैं और जो कि बच्चे के मस्तिष्क के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहता है। तो आप अपने बच्चे को एक गिलास गुनगुने दूध में एक चम्मच घी डालकर आप अपने बच्चे को डेली देते हैं। छोटा बच्चा है तो आप उसे आधा आधा चम्मच ऐसे ही खाने के लिए दे सकते हैं। बड़ा बच्चा है तो आप एक स्पून भर के दे सकती हैं या फिर आप गुनगुने दूध के साथ भी घी दे सकती हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो आप इस तरीके से घी दे सकती हैं, जो कि अच्छा फैट्स होता है और फैट्स ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। तो आप फैट्स दे सकती हैं और घी अच्छी मात्रा में आप अपने बच्चे को दे सकती हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे अंडा। अंडा भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। आप अपने बच्चे को दिन में एक या दो अंडे दे सकती हैं उसके एज के अकॉर्डिंग। अंडा में प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स, कोलिन, हर तरीके से इसमें बहुत सारे ऐसे आवश्यक तत्व होते हैं, पोषक तत्व होते हैं जो कि बच्चे के दिमाग के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होते हैं। तो आप अंडा भी अपने बच्चे को दे सकती हैं। अंडे का तो आप सेवन ज़रूर कराएं अपने बच्चे को, इतना हेल्दी रहती है, प्रोटीन का अच्छा सोर्स माना जाता है। जैसा कि मैंने बताया बच्चे के दिमाग के लिए जो फैट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, तो आप अंडा खिलाती हैं तो वो सारी चीज़ें जो ज़रूरी आवश्यक चीज़ें हैं जो बच्चे को चाहिए बच्चे के मस्तिष्क के लिए, वो अंडे से मिल जाएगी। अंडा और आप हर सीज़न में अपने बच्चे को खिला सकती हैं, गर्मी में भी खिला सकती हैं, सर्दियों में भी खिला सकती हैं। ये हर तरीके से बच्चे के हेल्थ के लिए फ़ायदा करता है, तो आप अंडा ज़रूर खिलाएं। नेक्स्ट बात करते हैं दूध। दूध तो इतना एसेंशियल होता है। देखिए दूध में विटामिन्स, प्रोटीन्स, फैट्स सारी चीज़ें पाई जाती हैं। एक गिलास गुनगुना दूध सुबह, एक गिलास गुनगुना दूध शाम को, दो गिलास दूध बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, बच्चों के दांतों के लिए, बच्चों के हड्डियों के लिए, बच्चों के मस्तिष्क के लिए। तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो दूध पीते नहीं हैं, लेकिन आप बच्चे को दूध ज़रूर पिलाएं। बच्चे को दूध आप घी डालकर पिलाती हैं तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद करता है। साथ ही साथ आप दूध केला भी देती हैं तो भी फ़ायदा करता है। दूध केला से बच्चे की हेल्थ इंप्रूव होती है, बच्चे का वेट गेन होता है, बच्चे का मस्तिष्क भी बहुत ही ज़्यादा ब्रिलियंट होता है। तो आप दूध अपने बच्चे को दें, इसमें हर तरीके के पोषक तत्व पाए जाते हैं। अगर आपका बच्चा खाना भी नहीं खाता लेकिन अगर वो प्रॉपर तरीके से दूध पी लेता है तो सारे पोषक तत्व उसे दूध से मिल जाते हैं। तो दूध आप अपने बच्चे को अवश्य दें। जैसा कि मैंने आपको ड्राई फ्रूट्स के बारे में स्टार्टिंग में ही बताया था कि आप बादाम और अखरोट अपने बच्चों को दें। इसके साथ ही आप और भी जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं जैसे किशमिश है, अंजीर है और मुनक्का है। मुनक्का भूख बढ़ाने के लिए और मस्तिष्क के लिए भी बहुत अच्छा रहता है, तो आप मुनक्का भी दे सकते हैं। लेकिन ये गर्म तासीर का होता है तो इसकी जो मात्रा है वो एक या दो ही रखें, ज़्यादा नहीं रखें, ये काफ़ी गर्म होता है, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। तो ड्राई फ्रूट्स आप बच्चे को दें, बच्चे को अच्छे फैट्स मिलते हैं, फॉलिक एसिड मिलता है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड मिलता है। जितने भी बच्चे ड्राई फ्रूट्स खाते हैं उन्हें फॉलिक एसिड अच्छी मात्रा में मिल जाता है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड अच्छी मात्रा में मिल जाता है, जो कि दिमाग के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, अच्छे दिमाग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो आप अपने बच्चों को ड्राई फ्रूट्स भी ज़रूर खिलाएँ।
नेक्स्ट बात करूंगी केला की। जी हाँ, केला बहुत ज़रूरी होता है, इससे वेट गेन तो होता ही होता है, साथ ही ये मस्तिष्क के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। इसमें vitamin B six, vitamin C, vitamin A, magnesium, phosphorus, बहुत सारे इसमें पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत होती है, हर सीजन में पाया जाता है और ये बच्चे के मस्तिष्क के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। तो आप केला अपने बच्चे को ज़रूर दें। केले खाने से सारे जो न्यूट्रिशंस वैल्यू है बच्चे को मिल जाती हैं, बच्चे का वजन भी अच्छा हो जाता है। इसे आप खाली देना चाह चाहते हो तो खाली दें, आप बनाना शेक दे सकते हैं। बनाना शेक पी लेते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, खाली भी आप दे सकते हैं। दूध के साथ देते हैं तो और इसकी जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो मिल जाती है बच्चों को, तो आप अपने बच्चे को बनाना भी दे सकती हैं। तो ये फूड्स मैंने आपको बताया जो कि बच्चे के मस्तिष्क के लिए बहुत ही अच्छी रहती हैं। तो आप अपने बच्चे की डाइट्स में ये ज़रूर शामिल कर लें। बनाना है, घी है और इसके साथ जैसे मैंने बताया अखरोट है, बादाम है, ड्राई फ्रूट्स हैं, ये सारी ही चीज़ें बच्चे के मस्तिष्क के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। लेकिन सही मायने में सही एज में इनको शुरू करना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने कुछ दिन खिला दिए, कुछ दिन बच्चों को स्किप करा दिया, या फिर आपने ये सोच लिया कि हाँ बच्चा बड़ा हो जाएगा तब खिला दिया करेंगे। नहीं, बच्चा जब छोटा होता है, बच्चे को अर्ली एज में ही थोड़ा थोड़ा खिलाना स्टार्ट कर दें तो बच्चे की हैबिट भी बनेगी और बच्चे का मस्तिष्क भी तेज होगा। तो डियर मॉमीज़, आप भी चाहते हैं कि आपके बच्चे का भी दिमाग इसी तरह से कंप्यूटर की तरह तेज़ चले, तो इन सारी चीज़ों को, इन सारी फूड्स को अपने बच्चे की डाइट में ज़रूर शामिल करें, तो आपके बच्चे का मस्तिष्क ज़रूर तेज़ होगा। तो डियर मॉमीज़, video कैसी लगी आपको? Dear Parents, अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक शेयर ज़रूर करें। मैं इसी तरह से वीडियोज़ आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो मैं नेक्स्ट video मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।